जय माता दी दोस्तों, आपके अपने चैनल Dharm Sadhna में आपका बहुत बहुत स्वागत है। माँ भगवती दुर्गा की कृपा आप और आपके पूरे परिवार पर सदा सर्वदा बनी रहे। दोस्तों, वैसे तो वर्ष भर में 24 Ekadashi आती हैं और जब अधिक मास होता है तो 26 Ekadashi हो जाती हैं। हर महीने में दो बार Ekadashi तिथि आती है, एक बार कृष्ण पक्ष में और दूसरी शुक्ल पक्ष में। लेकिन जब Ekadashi तिथि आश्विन मास में आती है और पितृपक्ष के दौरान आती है तो इस Ekadashi का महत्व कई गुना बढ़ जाता है। पितृपक्ष में आने वाली Ekadashi जो कि आश्विन मास के कृष्ण पक्ष में आती है, इसका नाम Indira Ekadashi है और इसे पितृ Ekadashi भी कहा जाता है क्योंकि ये Ekadashi पितृपक्ष में आती है पितरों की आत्मा की शांति के लिए। इस Ekadashi का शास्त्रों में बहुत अधिक महत्व माना गया है। आज के दिन अगर पितरों के निमित्त हम दान करते हैं, पितरों के निमित्त तर्पण करते हैं, पितरों का श्राद्ध कर्म करते हैं तो पितरों की आत्मा को शांति मिलती है। और शास्त्रों के अनुसार आज के दिन जो हम पितरों का श्राद्ध या तर्पण करते हैं तो उन पितरों की आत्मा को शांति मिलती है, उन पितरों को मुक्ति मिल जाती है जो कि यमलोक में यमराज के दंड भोग रहे होते हैं, तो उन्हें मुक्ति मिलती है। भगवान श्री हरि विष्णु, विष्णु के चरणों में उन्हें स्थान प्राप्त होता है। तो वो आशीर्वाद देते हैं हमें और हमारे जीवन में जो भी परेशानियां होती हैं उन परेशानियों से हमें मुक्ति मिलती है। सुख समृद्धि, धन संपदा, वंश वृद्धि की प्राप्ति होती है। अगर आज के दिन हम पितरों के निमित्त दान या तर्पण करते हैं और पितरों का आशीर्वाद हमें प्राप्त होता है तो, तो बहुत महत्वपूर्ण हो जाती है पितृपक्ष में आने वाली ये Ekadashi, क्योंकि इस Ekadashi का अगर व्रत करके इस व्रत का पुण्य फल हम अपने पितरों को समर्पित कर देते हैं तो हमारे पितरों को मोक्ष की प्राप्ति होती है और हमें उनका आशीर्वाद प्राप्त होता है। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपसे बात करने वाली हूँ कि पितरों की आत्मा की शांति के लिए, पितरों की मुक्ति के लिए हम ऐसा क्या करें जिससे कि हमारे पितरों की आत्मा को शांति मिले। बहुत से लोग कहते हैं कि गया में श्राद्ध करके आ गए, उसके बाद भी परेशानियां जीवन में बनी हुई हैं, अभी भी हम परेशानी में ही हैं, कोई भी परेशानी समाप्त नहीं हुई है। तो ऐसा क्यों होता है? देखिए, शास्त्रों में ऐसा कहा गया है कि जब कभी भी श्राद्ध को श्रद्धा से न करके दबाव से किया जाए तो ऐसे में पितरों की आत्मा को शांति नहीं मिलती, पितरों की आत्मा को मुक्ति नहीं मिलती है। क्योंकि श्राद्ध का मतलब होता है श्रद्धा से किया हुआ ऐसा कर्म जिससे हमारे पितरों को प्रसन्नता मिले, पितरों को मुक्ति मिले, पितरों की आत्मा को शांति मिले। तो जो श्रद्धा से किया जाए उसे ही श्राद्ध कर्म किया जा, कहा जाता है। अगर शास्त्रों में ऐसा कहा गया है कि जो अयोग्य व्यक्ति के द्वारा अगर किया जाता है श्राद्ध कर्म, तो इसके बावजूद भी, श्राद्ध होने के बावजूद भी पितरों को न तो मुक्ति मिलती है और न ही शांति मिलती है। तो जब भी आप श्राद्ध कर्म करवाते हैं, इन सभी बातों का ध्यान रखें, पूरी प्रसन्नता से और पूरे श्रद्धा भाव से श्राद्ध कर्म करना चाहिए। लेकिन अगर आप सभी प्रकार के श्राद्ध और तर्पण कर चुके हैं, परेशानियां अब भी आपके जीवन में बनी हुई है, तो शास्त्रों के अनुसार एकादशी तिथि पर, पितृ एकादशी पर एक विशेष महाप्रयोग करके और आपको आपके पितरों की कृपा प्राप्त हो सकती है, पितरों को मुक्ति मिल सकती है, पितरों की आत्मा को शांति मिल जाती है। तो आज की वीडियो में मैं आपसे बात करने वाली हूँ कि हम पितृ एकादशी पर यानी आश्विन मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी तिथि पर ऐसा क्या करें जिससे हमारे पितरों को प्रसन्नता हो, पितरों का आशीर्वाद हमें प्राप्त हो, पितृदोष से मुक्ति मिले और पितरों को शांति मिले, पितरों की आत्मा को शांति मिले, पितरों को मुक्ति मिले, भगवान श्री हरि विष्णु के चरणों में उन्हें स्थान की प्राप्ति हो। तो आज की वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखिए। आज मैं एकादशी व्रत के पारण की समय के बारे में भी बात करूंगी और इसके अलावा एक बहुत ही शास्त्रीय महाप्रयोग के बारे में भी बात करेंगे जो कि आपको पितरों की कृपा दिला सकता है। और अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कर दीजिए, शेयर कर दीजिए फैमिली फ्रेंड्स के साथ। और चैनल पर पहली बार आए हैं, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को ज़रूर प्रेस कर लीजिए। इससे ये होगा कि इस तरह की सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको सही समय पर प्राप्त हो जाएगी। दोस्तों, बात करें पितृपक्ष की एकादशी तिथि की कि एकादशी तिथि कब है और तिथि कब प्रारंभ होगी, कब समाप्त होगी और पारण का शुभ मुहूर्त क्या होगा। दोस्तों, इस बार एकादशी तिथि प्रारंभ हो रही है ग्यारह बजकर तीन मिनट पर एक अक्टूबर की रात में और समाप्त हो रही है दो अक्टूबर की रात में ग्यारह बजकर दस मिनट पर। तो एकादशी का व्रत दो अक्टूबर यानी शनिवार के दिन किया जाएगा। और पारण का शुभ मुहूर्त क्या है? पारण का शुभ मुहूर्त है तीन अक्टूबर को प्रातःकाल छः बजकर पंद्रह मिनट से प्रातःकाल आठ बजकर सैंतीस मिनट तक। इस बीच में ही आपको पारण संपन्न कर लेना चाहिए। अगर आप व्रत धारण करते हैं तो समय पर शुभ मुहूर्त में पारण करना अत्यंत आवश्यक होता है। बात करें कि आज हम ऐसा क्या विशेष करें जिससे कि हमारे पितृ प्रसन्न हो। देखिए, बहुत से लोग एकादशी का व्रत करते हैं। एकादशी का व्रत करने से पितरों की आत्मा को शांति मिलती है, विशेषकर पितृ एकादशी का व्रत करने से। तो अगर आप अपने पितरों की कृपा पाना चाहते हैं तो इस एकादशी का व्रत ज़रूर धारण कीजिए। और व्रत धारण करके अगर आप विधि पूर्वक दशमी से लेकर और द्वादशी तक नियम पूर्वक इस व्रत का पालन करते हैं और पितरों के निमित्त ये शुभ कार्य करते हैं तो पितरों की भी कृपा आपको प्राप्त होती है और भगवान श्री हरि विष्णु की भी असीम कृपा आपको प्राप्त होती है। लेकिन अगर आप व्रत धारण नहीं कर पाते हैं तो सिर्फ आप भगवान श्री हरि विष्णु की विधि विधान से पूजा अर्चना कीजिए। जैसे कि आज भगवान श्री हरि विष्णु के शालिग्राम स्वरूप की पूजा की जाती है, तो शालिग्राम को आप पंचामृत से या गंगा जल से, शुद्ध जल से उनका अभिषेक करें, कच्चे दूध से अभिषेक करें, जैसे भी संभव हो उनका अभिषेक करने के बाद आप विधिवत उनका पूजन करें। पीले पुष्प, पीले धूप दीप नैवेद्य से उनका पूजन कीजिए, पीले वस्त्र उन्हें अर्पण कीजिए, पीले फल का भोग उन्हें अर्पित कीजिए। इस प्रकार से भगवान श्री हरि विष्णु के शालिग्राम स्वरूप की पूजा करने के बाद और उसके बाद आपको स्वयं फलाहार करना चाहिए या जल जो भी आप ग्रहण करना चाहते हैं। बहुत से लोग निर्जल व्रत भी रखते हैं, तो जैसे भी आपकी क्षमता हो, आपकी श्रद्धा हो, आप व्रत धारण कर सकते हैं या व्रत के बिना भी सिर्फ भगवान की पूजा करके और इस व्रत का लाभ ले सकते हैं। इस दिन आपको एक विशेष बात का ध्यान रखना है। आज आप किसी भी प्रकार से न तो क्रोध कीजिए, न ही किसी से झूठ बोलिए और न ही आपको आज किसी को भी अपशब्द बोलना है। मतलब पूरी तरह से अपने ऊपर नियंत्रण रख के ये व्रत धारण करना है, या व्रत धारण नहीं भी करते हैं तो इस बात का आप ध्यान ज़रूर रखें कि आज आपको किसी भी प्रकार से ना तो क्रोध करना है, ना तो असत्य बोलना है और ना ही आपको किसी के लिए भी अपशब्द बोलना है। किसी की बुराई, किसी की चुगली, किसी की निंदा आज के दिन आपको नहीं करना है। अगर आप चाहते हैं कि आपके पितरों को प्रसन्नता हो, आपके पितरों की आत्मा की शांति हो, तो ये नियम आपको आज ज़रूर पालन करना चाहिए। इसके अलावा अब आप क्या करें, देखिए इस प्रयोग को करने के लिए व्रत करना बिल्कुल आवश्यक नहीं है। बिना व्रत किए भी आप इस प्रयोग को कर सकते हैं। लेकिन सुबह जब आप ये कार्य करते हैं, जब आप ये प्रयोग करें तो इससे पहले आप मतलब भोजन ना करें, बिना कुछ खाए पिए ही आप इस प्रयोग को करें। जैसे सुबह उठें, स्नान इत्यादि करने के बाद साफ स्वच्छ वस्त्र धारण करें। आज घर में कुछ विशेष चीज़ें बनवा लीजिए, जैसे कि आज चावल का प्रयोग नहीं करना है तो उड़द की दाल, उड़द के बड़े और उड़द की ही पूड़ियाँ बनवाइए। उड़द के दाल की ही आप पूड़ियाँ बनवा सकते हैं, या उड़द के दाल की पूड़ियाँ नहीं बनवाते हैं तो आटे की भी पूड़ियाँ बनवा लीजिए, लेकिन दाल आपको उड़द की ही बनवानी है और उड़द के ही दाल के बड़े बनाने हैं आपको। चावल का प्रयोग एकादशी तिथि पर वर्जित होता है तो नहीं करना चाहिए। और उसके बाद गाय के गोबर का कंडा अब बहुत आसानी से उपलब्ध हो जाता है, आजकल तो हर जगह मिलता है। तो आप गाय के गोबर का कंडा लीजिए, उसे आप अपने घर में अगर आपके पास अग्निकुंड है तो आप उसमें प्रज्वलित कर दीजिए, नहीं तो मिट्टी का भी पात्र मिलता है हवन कुंड के लिए, तो आप वैसा कोई पात्र ले लें जिसमें कि एक गाय के गोबर के कंडे को जलाकर और उसके ऊपर ही आपको एक पूरी लेनी है और पूरी में उड़द की दाल और उड़द के बड़े उसमें रखकर और इसी से आपको आहुति देनी है। अपने पितरों का अपने मन में ध्यान कीजिए, सभी पितरों का, जितने भी आपके पूर्वज हों, चाहे दादाजी हो, नाना हो, नानी हो, माता पिता भी अगर ना हो तो माता पिता के नाम से भी, मतलब सभी पितरों का मन में स्मरण करते हुए और फिर आप ये प्रयोग करेंगे। और हाँ, कभी भी इस तरह के जो प्रयोग किए जाते हैं वही लोग इस प्रयोग को करते हैं जिनके माता पिता नहीं होते हैं। हर कोई इस प्रयोग को नहीं कर सकता, इस बात का ध्यान रखें। जिनके माता पिता नहीं होते हैं वही श्राद्ध कर्म इत्यादि करते हैं। तो आप तभी करें जब आपके माता पिता ना हो। तो ऐसे में आप अपने पूर्वजों का सबका ध्यान करते हुए मन में नाना नानी और दादा दादी, पीछे के भी जितने पूर्वज आपके जाने अनजाने जो भी हों, समस्त पूर्वजों का मन में ध्यान करके और उसके बाद इस दाल में और एक पूरी में दाल और उड़द के बड़े रखकर इसकी आहुति आप दे दीजिए उस अग्निकुंड में।
पास में आपको एक जल से भरा हुआ पात्र भी ज़रूर रखना है और इसके साथ ही वहीं बैठकर आपको भगवत गीता का पाठ करना है। भगवत गीता गीता के किस अध्याय का पाठ आपको आज करना चाहिए? दोस्तों, भगवत गीता के सातवें अध्याय का पाठ आज के दिन बहुत ही श्रेष्ठ माना गया है। मतलब पितरों की आत्मा की शांति के लिए, पितरों की मुक्ति के लिए भगवत गीता के सातवें अध्याय का पाठ सर्वश्रेष्ठ माना गया है। तो आप भगवत गीता का पाठ पाठ करने के बाद आ, कुछ गरीबों को या ब्राह्मणों को जैसे भी संभव हो आप भोजन ज़रूर कराएं या भोजन की सामग्री उन्हें देकर आएँ, उनसे आशीर्वाद प्राप्त करें। संभव हो तो अपने घर में बुलाकर ब्राह्मण का भोज कराते हैं, गरीब ब्राह्मणों को या गरीब निर्धन व्यक्ति किसी को भी आप अपने घर में बुलाकर भोजन करा पाएँ तो ये बहुत श्रेष्ठ है। पितरों की आत्मा को इससे शांति मिलती है अगर उनके नाम पर हम किसी को भोजन कराते हैं, गरीब भूखे व्यक्ति को तो। और आज एक विशेष कार्य आपको जरूर करना है। आज एक तुलसी का पौधा किसी सार्वजनिक स्थल पर लगा सकते हैं, किसी मंदिर में लगा सकते हैं या चाहे तो अपने घर में भी लाकर लगा सकते हैं। इसके अलावा एक पीपल का पौधा भी आज आप ज़रूर लगाएं, इससे आपकी पितरा पितरों की आत्मा को शांति मिलती है। निर्धनों को फलों का दान करना चाहिए। किसी भी गरीब व्यक्ति को आप फल का दान करें। गाय को फल ज़रूर खिलाएं आज। तो भगवान को जब हम भोग लगाते हैं केले का, तो उसमें से कुछ केले मैं हर बार आप लोगों को बताती हूँ कि कुछ केले हमें गाय को ज़रूर खिलाने चाहिए। जब भी हम भगवान को भोग अर्पित करते हैं उसमें से आप दो केले ले जाकर या एक केले ले जाकर किसी भी गाय को खिला दीजिए। आज गाय को फल खिलाना बहुत श्रेष्ठ माना जाता है। तैंतीस कोटि देवी देवताओं का आशीर्वाद आपको प्राप्त हो जाता है अगर आप आज के दिन गाय को फल खिलाते हैं तो। इसके अलावा आज आपको भगवान के लिए जो फल अर्पित करना है या जो खीर बनाकर हम भगवान को भोग अर्पित करते हैं। अच्छा, बहुत से लोगों का प्रश्न आता है कि चावल की खीर नहीं बनाना है तो किस चीज़ की खीर बनाएं। देखिए, एकादशी पर चावल का प्रयोग वर्जित होता है तो एकादशी के दिन हम चावल की खीर नहीं बनाते हैं। एकादशी पर या तो साबूदाने की खीर बनाई जाती है या फिर मखाने की खीर बनाई जाती है और वो हम भगवान को भोग लगाते हैं और उसमें तुलसी पत्ता, तुलसी दल ज़रूर होना चाहिए। अच्छा, कुछ लोगों का प्रश्न होता है तुलसी दल किसको कहते हैं। तुलसी दल जो कि ऊपर जो तुलसी का पौधा होता है, जो सबसे ऊपरी भाग होता है, उसमें एक साथ कई पत्ते होते हैं। जैसे एक साथ अगर हम तीन या चार पत्ते तोड़ते हैं ऊपर के, एक साथ एक ही ब्रांच में लगे हुए, तो उसे हम तुलसी दल बोलते हैं। सिंगल एक एक पत्ता आप तोड़ते हैं तो वो तुलसी का पत्ता होता है। जबकि ऊपर आप तुलसी के तीन चार पत्ते एक साथ जब तोड़ते हैं आ जाते हैं वो, तो तीन चार पत्ते एक दूसरे से जुड़े हुए होते हैं वो, उन्हें तुलसी दल कहा जाता है। वो तुलसी दल जब हम भगवान को अर्पित करते हैं तो मन की समस्त कामनाएं पूर्ण होती हैं। भगवान की इच्छा से हमारे जीवन की जो परेशानियां हैं वो दूर होती हैं भगवान की कृपा से। तो बहुत महत्वपूर्ण होती है एकादशी तिथि, विशेषकर आश्विन मास की एकादशी तिथि। और जो ये प्रयोग मैंने आपको बताया, ऐसे ही कुछ भी नहीं बताया है, शास्त्रों में बताया हुआ ये प्रयोग है कि अगर आपके पितृ अप्रसन्न है, अशांत है, उनकी आत्मा को शांति नहीं मिली है, तो आपको ये प्रयोग पितृ एकादशी पर, आश्विन मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी पर ज़रूर करना चाहिए। तो आशा करती हूँ आज की वीडियो से आपको लाभ अवश्य होगा, क्योंकि इस उपाय को करने से आपके पितृ इतने प्रसन्न हो जाते हैं कि जीवन में आपके सुख समृद्धि, धन वैभव, संतान की प्राप्ति, वंश की वृद्धि होती है। मतलब पितृ जब प्रसन्न हो जाते हैं तो आपके जीवन में जितनी भी बाधाएं हो दूर हो जाती हैं। और पितृ जब परेशान होते हैं, जब उनका आशीर्वाद हमें प्राप्त नहीं होता तो हमारे जीवन में समस्त बाधाएं बनी रहती हैं। हम कितना भी प्रयास कर लें, न तो किसी कार्य में सफलता मिलती है, न तो संतान की प्राप्ति होती है और न ही धन की वृद्धि होती है। तो समस्त प्रकार की बाधाओं से मुक्ति चाहते हैं तो पितृ Ekadashi पर इस प्रयोग को अवश्य कीजिए। वर्ष भर आपके पितरों की कृपा आपके ऊपर बरसती रहेगी अगर आप आज ये उपाय कर लेते हैं तो। आशा करती हूँ आज की वीडियो से आपके ला, आपको लाभ अवश्य होगा। और अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर कीजिए फैमिली फ्रेंड्स के साथ। चैनल पर पहली बार आए हैं और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को ज़रूर प्रेस कर लीजिए। इससे ये होगा कि इस तरह की सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको सही समय पर प्राप्त हो जाएगी। मैं मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।